डियर स्टूडेंट, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप लोग? अच्छे होंगे। मैं हूं Manita Arpan, maths by Manita Arpan YouTube channel में आपका स्वागत करती हूं। चलिए आज हम क्लास ट्वेल्थ 5.6 एक्सरसाइज को देखने वाले हैं। तो देखिए इसमें क्या कहता है, इस चैप्टर में आपका क्या है कि अलग वेरिएबल का क्वेश्चन है और डी वाई बटे डी एक्स फाइंड आउट करने कह रहा है, ठीक है आपको। तो यहाँ पे देखेंगे कि ये आपको अलग अलग मिल सकता है, कहीं टी मिल सकता है, कहीं थीटा मिल सकता है, तो आप इसके अनुसार से देखेंगे कि क्या है। देखिए यहाँ पे जैसे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट को लिए है, इसमें x equal to two a t square है, y equal to a t पे पावर फोर है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो वेरिएबल जो हमारा फंक्शन है वो टी के फॉर्म में है, तो यहाँ पर जो डिफ्रेंसिएशन होगा वो होगा टी के रिस्पेक्ट में, ठीक है। तो चलिए हम टी के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंसिएशन करते हैं। तो लिखेंगे इसको DC of both side with respect to t। तो देखिए यहाँ पे x का t के रिस्पेक्ट में differentiation dx upon dt equal to two a constant है और यहाँ पे टी स्क्वायर है, तो टी स्क्वायर का डिफ्रेंसिएशन कितना टू टी, क्योंकि जो पावर में रहता है उससे एक डिक्रीज हो जाता है, ठीक है। जैसे टू था तो एक डिक्रीज हो गया पावर, तो वन आ गया और वन को नहीं लिखते हैं, तो यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो फोर ए टी हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद एंड अब इससे निकाल लेते हैं d y upon d two equal to a रहेगा कांस्टेंट, टी पे पावर फोर का फोर टी पे पावर थ्री हो जाएगा, क्योंकि एक डिक्रीज होगा तो फोर माइनस वन कितना थ्री। अब इसको हम लिख सकते हैं फोर ए टी क्यू। इसीलिए अब देखिए यहाँ से हमें निकालना सब में क्या है, डी वाई बटे डी एक्स फाइंड आउट करना है। तो डी वाई बटे डी एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, इसको लिख सकते हैं d y upon d two upon d x upon d two, ठीक है। यहाँ से डी टू और d two d t d t को कैंसिल करेंगे तो आ जाएगा सिर्फ डी वाई बटे डी एक्स बचेगा, ठीक है। तो डी वाई बटे डी टी इक्वल टू है फोर ए टी क्यू और d x by d t है four a t. Four a से फोर ए कैंसिल, एक टी से टी कटे के कितना आ जाएगा टी स्क्वायर, इसका आंसर, ठीक है। इसी तरह से क्वेश्चन नंबर टू को देखेंगे, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, एक दो क्वेश्चन आपको है लेंदी थोड़ा देखिएगा।
Question number two, x equal to a cos theta, y equal to b cos theta, ठीक है। X equal to a cos theta, y equal to b cos theta. अब हम फिर यहाँ थीटा है वेरिएबल, तो यहाँ पर डीसी जो करेंगे थीटा के form, DC of both side with respect to theta, dx upon d theta equal to a cos theta का differentiation minus sine theta minus a sine theta and dy upon d theta equal to क्या हो जाएगा, b cos theta का हुई minus sine theta minus b sine theta. इसीलिए हमें क्या फाइंड आउट करना है, dy बटे डी एक्स। तो यहाँ पे इसको dy upon d theta upon d x upon d theta क्या आ जाएगा आपके पास, देखिए ये minus b sine theta upon minus a sine theta, minus से माइनस कैंसिल आउट, साइन से साइन थीटा कैंसिल आउट, क्या बचेगा बी अपॉन ए आंसर, ठीक है। इसी तरह से क्वेश्चन नंबर थर्ड को देखेंगे, x equal to sine t, y equal to cos two t. ये कि देखिए यहाँ पे वेरिएबल है t के फॉर्म में, तो हम क्या करेंगे, डिफ्रेंसिएशन करेंगे t के रिस्पेक्ट में। तो dc of both side with respect to t, तो देखिए यहाँ पे dx upon d t equal to sine t का cos t, dy upon d t equal to cos two t का cos minus sine two t, और साइन टू टी का टू टी का सिर्फ टू, तो इसको लिख सकते हैं minus two sine two t. तो ये हमारा, इसीलिए d y upon d x equal to d y upon d t upon d x upon d t. D by d t आ जाएगा minus two sine two t upon cos t. अब देखिए थोड़ा सा आप सॉल्व कर सकते हैं, यहाँ पे आप क्या कीजिए, माइनस टू रहने दीजिए, साइन टू टी का formula two sine t cos t upon cos t, cos t से कॉस टी कैंसिल आउट, क्या बच गया माइनस फोर साइन टी आंसर। ठीक, क्वेश्चन नंबर फोर देखेंगे, क्वेश्चन नंबर फोर में देखेंगे कि यहाँ भी जो वेरिएबल है वो हमारा टी के फॉर्म में है। किसके फॉर्म में है? टी के फॉर्म में है। तो यहाँ पे हम टी के फॉर्म में डिफ्रेंसिएशन करेंगे टी के रिस्पेक्ट में, तो यहाँ पे लिखेंगे DC of both side with respect to t। ऐसे भी लिख सकते हैं, कोई टेंशन नहीं। Derivatives of x with respect to t, x का डेरिवेटिव हम करेंगे किसके रिस्पेक्ट में? टी के रिस्पेक्ट में। हिंदी में जो लिखेंगे वो लिखेंगे x के टी के सापेक्ष दोनों तरफ अवकलज करने पर, ठीक है। तो यहाँ पे dx upon d t equal to four, t का टी के रिस्पेक्ट में वन, फोर आ गया, and d y upon d t equal to four, और वन बाई टी का क्या पढ़े हैं? Minus one by t square. अब यहां से आ गया minus four upon t square, इसीलिए d y upon d x equal to d y upon d x upon d sorry d t और d x upon d t. तो d y upon d t equal to minus four by t square और d x upon d t four, ये नहीं कुछ नीचे है वन है, ये ऊपर चला जाएगा minus four upon t square और ये into one by four, four से four cancel out, minus one by t square answer, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव को देखेंगे जी। चलिए question five, x equal to cos theta minus cos two theta, y equal to sine theta minus sine two theta. अब इसमें वेरिएबल थीटा का है तो हम रिस्पेक्ट किसके रिस्पेक्ट में करेंगे? थीटा के रिस्पेक्ट में। तो DC of both side with respect to theta, dx upon d theta equal to cos का minus sine theta minus cos का minus minus plus sine two theta, two theta का टू, ठीक है। और and d y upon d theta equal to sine का cos theta minus cos two theta, two theta का टू, इसीलिए d y upon d x equal to d y upon d theta upon d x upon d theta. ये आ गया cos theta minus two cos two theta upon minus sine theta plus two sine two theta. अब यहां से थोड़ा सा सॉल्व करेंगे, कॉस थीटा रहने दीजिए, माइनस आप इतना भी आंसर छोड़ सकते हैं और नहीं तो सॉल्व भी कर सकते हैं। कॉस टू थीटा का यहाँ से तो साइन निकल जाएगा, लेकिन ऊपर से कॉस का फॉर्म में निकालेंगे। इतना भी आंसर छोड़ दीजिए आप। इसको क्या कीजिए, बस टू साइन टू थीटा और minus sine theta. X equal to a theta minus sine theta, y equal to a one plus cos theta, गलती से छूट गया वन प्लस, ठीक है, वन प्लस कॉस थीटा। चलिए यहाँ भी वेरिएबल थीटा का है तो थीटा के रिस्पेक्ट में ही डिफ्रेंसिएशन होगा, तो DC of both side with respect to theta, ठीक है, dx upon d theta a theta one minus sine theta का कॉस थीटा, ठीक है, और d y upon d theta नीचे भी लिख सकते हैं, and d y upon d theta equal to a one का जीरो प्लस कॉस थीटा का माइनस साइन थीटा, तो ये आ जाएगा माइनस ए साइन थीटा। इसीलिए d y upon d x equal to minus d y upon d theta upon d x upon d theta, minus a sine theta upon a one minus cos theta. A से ए कैंसिल आउट, बचा क्या, minus sine theta one minus cos theta, ठीक है। और शॉर्ट करना चाहते हैं तो इसमें लगा सकते हैं फॉर्मूला, क्या लगाएंगे, जैसे माइनस साइन थीटा का है तो two sine theta by two cos theta by two upon, देखिएगा यहाँ कॉस टू थीटा का फॉर्मूला होता है two cos square theta one minus one minus ये सूट करेगा टू साइन स्क्वायर थीटा। अब इसको इधर करेंगे तो two sine square theta equal to one minus cos two theta, angle को चेंज कर दीजिए, थीटा बाई टू कर दीजिए, तो देखिए वन माइनस कॉस थीटा बराबर क्या आ गया, two sine square theta by two, two से टू कैंसिल, साइन से एक sine cancel, minus cos theta by two upon sine theta by two, क्या आ गया minus cot theta by two, ठीक है। तो इस फॉर्मूला को लगाए तो थोड़ा सा स्टेप बढ़ा लेकिन आंसर और छोटा हो गया। आप इतना भी छोड़ सकते हैं लेकिन सिर्फ एंगल को चेंज करने से ही छोटा हो गया। तो ऐसा नहीं है कि आप अगर कोई एग्जाम में ये आंसर देंगे तो गलत हो जाएगा, जी नहीं। अगर आप ये भी आंसर छोड़ेंगे तो आपको फुल मार्क्स मिलेगा और ये भी आंसर देंगे, ये सिर्फ एनसीईआरटी का आंसर मिलाने के लिए। अब आपके पास एग्जाम में आंसर नहीं रहेगा, सेम एनसीईआरटी का क्वेश्चन नहीं रह सकता है, तो वहाँ पे आप क्या जानेंगे कि कितना, जहाँ तक सॉल्यूशन में माइंड काम करे वहाँ तक आप काम करेंगे और आगे के लिए आगे छोड़ देंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन, क्वेश्चन नंबर देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सेवन यहाँ पर टी के रिस्पेक्ट में करते हैं क्योंकि ये जो वेरिएबल है टी ही है, तो यहाँ पर DC of both side with respect to t dx upon dt equal to sine, ध्यान से देखेंगे u, u by v के फॉर्म में होगा, किसके फॉर्म में होगा, u अपॉन v के फॉर्म में। तो देखिए यहाँ साइन का करेंगे तो थ्री साइन स्क्वायर टी और साइन टी का कॉस टी, ठीक है, root cos two t minus sine cube t और रूट एक्स का differentiation one upon two root x होता है कॉस टू टी, और फिर कॉस टू टी का माइनस साइन टू टी और टू टी का टू, ठीक है, upon v square root cos two t का होल स्क्वायर। ध्यान से देखेंगे u अपॉन v में किए हैं, u का डेरिवेटिव्स किए हैं और माइनस, सॉरी u का डेरिवेटिव्स v ज्यों का त्यों माइनस u, u ज्यों का त्यों और v का डेरिवेटिव्स, ठीक है। अब बटे v स्क्वायर, तो v स्क्वायर इतना का स्क्वायर, ये रूट और स्क्वायर कैंसिल आउट, टू से टू कैंसिल आउट। अब चलिए क्या बचा, देखिएगा यहाँ ध्यान से, अगर इसके नीचे कुछ नहीं है तो आप वन लिख सकते हैं, लिख लीजिए, नहीं तो स्टेप बढ़ाना है तो अभी थोड़ा सा इसको क्लियर कर लीजिए। देखिए यहाँ three sine square t cos t root cos two t minus minus plus sine cube t sine two t root cos two t upon cos two t. अब देखिए अगर हम यहाँ पे वन कर दे तो एलसीएम लेने में सुविधा होगा, हम इस दोनों का एलसीएम लेंगे रूट कॉस टू टी, तो ये हमारा इससे ये गुना हो जाएगा मल्टी, तो three sine square t कॉस टी और कॉस टू टी आ जाएगा, ठीक है, plus sine Q T sine two T और ये नीचे में बचा हुआ है कॉस टू टी, ठीक है। अब देखिएगा यहाँ पे थोड़ा सा थ्री इसमें क्या कॉमन दिख रहा है, और यहाँ पे थोड़ा सा साइन टू टी को तोड़ सकते हैं, टू साइन स्टेप नहीं बढ़ाते हुए two sine t into cos t, ठीक है, फार्मूला से। तो यहाँ पे हम कॉमन ले लेंगे sine t, sine t into cos t, ये आपका बचा three, three sine square, sine t तो ले लिए हैं तो साइन टी और कॉस टी कॉमन आ गया, कॉस टू टी प्लस यहाँ देखिएगा sine q t, sine t cos t common लिए हैं तो two sine q t upon, ये देखिए ये दोनों नीचे ही मल्टीपल होगा तो यहाँ पे one plus one by two कितना होगा, three by two, power add हो जाएगा, तो इस पे पावर कुछ नहीं है, वन है, इस पे हाफ है, तो one plus one by two कितना हो जाएगा, थ्री बाई टू। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कॉस टू टी पे पावर थ्री बाई टू। अब देखिएगा ध्यान से, sine t cos t three sine t और इसका एक कॉस टू टी का फॉर्मूला साइन के फॉर्म में one minus two sine square t होता है, ठीक है, अब plus two sine q t upon cos two t पे पावर थ्री बाई टू। अब देखिए यहाँ पे sine t cos t multiple करेंगे तो three sine t minus three two जा सिक्स साइन क्यू टी हो जाएगा, ठीक है, plus two sine q t upon cos two t पे power three by two sine t cos two t और यहाँ पे देखेंगे three sine t minus six sine q t plus two sine q t कितना आ जाएगा, minus four sine q t upon cos two t three by two. अब देखिए एक फॉर्मूला यहाँ पे आ रहा है three sine x minus four sine q x, किसका फॉर्मूला होता है, साइन थ्री एक्स का, तो यहाँ टी का फॉर्म है तो साइन थ्री टी हो जाएगा, तो साइन टी कॉस टी और sine three t upon cos two t three by two, ठीक है।
हाँ देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा लेंदी है, कोई नहीं। देखिए यहाँ ये आपका निकल के आ गया d x by d t, d x by कितना आ गया डी टी। अब हमें निकालना है d y upon d t. देखिए यहाँ and d y upon d t equal to cos cube t का डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो थ्री कॉस स्क्वायर टी और कॉस टी का minus sine t root cos two t ज्यों का त्यों minus cos cube t one upon two root cos two t और कॉस टू टी का माइनस साइन टू टी और टू टी का two upon root cos two t whole square. Cancel out हो गया, यहाँ पे बचा में हमारा minus three cos square t sine t root cos two t और माइनस माइनस प्लस, ये टू से टू कैंसिल आउट, बचा क्या cos cube t sine two t upon root cos two t upon cos two t. अब देखिए फिर उसी तरह से सॉल्व करेंगे, इसके नीचे कुछ नहीं है, वन लिखेंगे, एलसीएम लेंगे तो एलसीएम लेंगे तो यही से मल्टीप्लाई हो जाए। Minus three cos square t sine t cos two t, ठीक है, plus cos cube t sine two t cos two t into cos two t, ये नीचे वाला नी, नीचे ही रह जाएगा। अब देखिए फिर इसी तरह से इस पे पावर हाफ है, इस पे पावर वन है, तो वन प्लस हाफ कितना हो जाएगा, थ्री बाई टू हो जाएगा, क्योंकि आप मल्टीप्लाई में पावर क्या होता है, ऐड हो जाता है। तो यहाँ पर देखेंगे माइनस, अब देखिए फिर कॉमन लेंगे हम, यहाँ पे साइन टू टी को लिख सकते हैं, लिख दीजिए two sine t cos t. अब देखिए यहाँ पे माइनस थ्री, सॉरी कॉमन ले रहे हैं क्या, कॉस टी साइन टी, तो माइनस थ्री कॉस टी और इस कॉस टू टी को लिख सकते हैं two cos square t minus one, ठीक है। फॉर्मूला होता है कॉस टू एक्स का two cos square x minus one, और इधर सब कॉमन आ गया था, अब plus two cos cube t upon cos two t three by two. अब फिर से देखेंगे यहाँ पे तो ये साइन टी कॉस टी तो हो गया। अच्छा, cos t sine t multiply करेंगे इसको तो माइनस थ्री टू जा six, minus six cos t into direct लिख देते हैं कॉस क्यू टी, ठीक है, क्योंकि ऐसा ही ये बहुत लंबा जा रहा है, ज़्यादा डिटेल लिखने पर और ही भी लंबा जाएगा। देखिए हम, और फिर minus minus plus three cos t और plus two cos cube t upon cos two t पे power three by two, cos t sine t, ध्यान से देखेंगे minus six cos cube t plus two cos cube t, क्या बचेगा, इसको पहले लिख रहे हैं three cos t plus minus आ जाएगा four cos cube t upon cos two t power three by two. और फिर ये फॉर्मूला ले लिया three cos x minus four cos cube x, किसका फॉर्मूला होता है। अभी देखिए ये फॉर्मूला पर सेट हुआ नहीं है, इसमें अगर माइनस कॉमन लेते हैं तब फॉर्मूला पे, तो माइनस कॉमन ले लेंगे तो minus cos t sine t, तो ये आ जाएगा four cos cube t minus three cos t upon cos two t पे पावर थ्री बाई टू। अब ये फॉर्मूला आ गया, ठीक है, तो minus cos t sine t cos three t upon cos two t पे पावर थ्री बाई टू, ये आ गया। और ये हमारा था क्या, डी वाई बटे डी टी, ये आया और d x by d t नीचे, इसीलिए d y upon d x equal to d y upon d t और d x upon d t, d y upon d t आ गया हमारा ये minus cos t sine t into cos three t upon cos two t पे power three by two upon d x by d t ये था, ठीक है, पहले वाला मिटाए नहीं थे, sine t cos t sine three t upon cos two t, क्लियर है यहाँ तक? चलिए अब आगे का देखेंगे, ये से ये कैंसिल आउट हो गया। यहाँ पर देखेंगे cos t से cos t cancel out, sin t से sin t cancel out, बचा क्या minus cos three t upon sine three t. अब कितना होता है minus cot three t answer. ये t है वेरिएबल, तो dc of both side with respect to t, dx upon dt equal to a cos t का minus sin t plus log tan t by two, log x का one by tan t by two, tan x का sec square t by two, t by two का वन बाई टू। ठीक है, आप इसको थोड़ा सॉल्व करेंगे, minus sorry a minus sine t plus one बटे टू, और सेक को लिख सकते हैं वन बटे cos square t by two, और इसका टेन का sine t by two cos t by two, ये से ये कैंसिल। अब ये दो नीचे और थोड़ा सा सॉल्व कर लेंगे, a minus sine t plus one बटे two sine t by two cos t by two, सब नीचे ही रह जाएगा। ठीक है, अब ये एक फॉर्मूला ले रहा है a minus sine t plus one बटे two sine t by two cos t by two होता है वन बाय साइन टी का। ठीक है, अभी और सॉल्व करेंगे इसको, तो a minus sine square t plus one upon sine t. अब देखिएगा यहाँ पे a one minus sine square t बराबर क्या होता है कॉस स्क्वायर टी, तो cos square t upon sine t. ठीक है, इतना रहने दीजिए, आगे का सॉल्यूशन में अगर नहीं कटेगा तो सॉल्व कर देंगे। अब देखिएगा इसी तरह से एंड डी वाई बटे डी टी निकालेंगे तो हमारा आ जाएगा ए साइन टी का कॉस टी, तो इसीलिए d y upon d x equal to d y upon d t upon d x upon d t, ये आ जाएगा a cos t upon a cos square t upon sine t. A से ये कैंसिल, ये से ये कैंसिल, ये साइन टी ऊपर जाएगा तो ये हो जाएगा sine t upon cos t tan t answer. ठीक है, question number eight clear. Question number nine, number nine में फिर वेरिएबल थीटा का है, तो DC of Both side with respect to theta, dx upon d theta equal to a sec theta का sec theta into tan theta, tan theta and dy upon d theta equal to b और tan theta का sec square theta. इसीलिए dy upon dx equal to dy upon d theta upon dx upon d theta, b sec square theta upon a sec theta tan theta. Sec से एक sec कैंसिल, क्या बचा b upon a sec को वन बटे cos थीटा और tan को sin बटे cos थीटा। Cos से cos कैंसिल आउट, क्या बचा b बाय ए और वन बटे sin बराबर cosec theta, cosec theta answer. Question number ten, question number ten को देखेंगे। यहाँ पे भी वेरिएबल थीटा का है तो डिफ्रेंसिएशन करना पड़ेगा हमें थीटा के रिस्पेक्ट में। तो DC of both side with respect to theta, dx upon d theta equal to a cos theta minus sin theta plus theta का वन और sin theta plus theta sin theta का cos थीटा। ठीक है, अब देखिए यहाँ से sin theta sin theta cancel out, बचा a theta cos theta and d y upon d theta equal to a cos theta minus theta का वन cos थीटा और प्लस थीटा cos थीटा का minus sine theta. A cos theta minus cos theta minus minus plus theta sine theta, a theta sine theta. इसीलिए d y upon d x equal to d y upon d theta d x upon d theta, a theta sine theta upon a theta cos theta. Sine upon cos कितना होता है tan theta answer. Last question, question number eleven.
देखिएगा क्वेश्चन नंबर इलेवन, यदि x इक्वल टू इतना y इक्वल टू इतना, तो दर्शाने के लिए कह रहा है dy बटे d x equal to minus y by x, ठीक है। तो सबसे पहले हम सिंपल सा यहाँ पे t वेरिएबल का है फंक्शन, t वेरिएबल का है तो हम डिफ्रेंसिएशन करेंगे t के सापेक्ष में। तो dc of both side with respect to, और नहीं तो थोड़ा सा इसको देखिएगा, इसको solve, x equal to root a पर power sine inverse t, y equal to root a पर पावर कॉस इनवर्स t, ठीक है। Dc of both side with respect to t, dx upon dt equal to root x का differentiation one upon two root x, a पर पावर साइन इनवर्स t, और फिर रूट का, अब इसका a पर पावर x का a पर पावर x लॉग a, ठीक है। A पर पावर x का डिफ्रेंसिएशन लिखाए हैं, a पर पावर x लॉग a, ठीक है, a के जगह पर a ही था। अब देखिए यहाँ पे आगे ध्यान देंगे, यहाँ तक तो आप लोग को क्लियर होगा क्या कुछ नहीं, रूट एक्स का वन बटे टू रूट एक्स, ठीक है, इंटू अब ए पर पावर एक्स का ए पर power x log a formula होता है। अब हमको करना है साइन इनवर्स का, तो साइन इनवर्स टी का वन बटे root under one minus t square हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए कुछ नहीं करना है, इसको छोड़ दीजिए आप, एंड डी वाई बटे डी टी आप निकालिए, d y upon d t equal to one upon two root a पर पावर कॉस इनवर्स टी, ठीक है, इंटू ए पर power cos inverse t log a into और कॉस इनवर्स टी का माइनस वन बटे root under one minus t square, ठीक है। अब देखिए इसीलिए d y upon d x equal to d y upon d t upon d x upon d t, तो d y upon d t कितना हो जाएगा, ए पर माइनस ए पर power cos inverse t log a upon two root a पर power cos inverse t root one minus t square, ये दोनों नीचे रह जाएगा, upon d x by d t, ये है हमारा, तो ऊपर में है a sine inverse t log a upon two root a पर power sine inverse t into root one minus t square. देखिएगा जो कैंसिल आउट हो रहा है कर देंगे, टू से टू, ये से ये, लॉग ए से लॉग ए कैंसिल, ठीक है। अब देखिए इसको हम root x into power same रहने पर भाग में पावर घटता है, गुना में पावर जुटता है, याद रखेंगे। मल्टीप्लाई में ऐड होता है और डिवाइड में सब्सट्रैक्ट होता है। तो यहां पर देखेंगे क्या हो जाएगा, माइनस ए पर power cos inverse t upon root a पर पावर कॉस इनवर्स टी, और ये ऊपर जाएगा तो इंटू रूट ए पर power sine inverse t upon a पर पावर साइन इनवर्स टी। अब देखिए ध्यान से देखेंगे, रूट यक्स बटे यक्स है तो इसको हम पहले इसको देखेंगे, यक्स बटे रूट यक्स है तो हम इसको लिख सकते हैं रूट यक्स गुने रूट यक्स बटे रूट यक्स। देखिएगा ध्यान से, ये से ये कैंसिल, रूट यक्स बचेगा, बचेगा। या फिर हम आधार सेम रहने पर भाग में पावर घट जाएगा तो वन है ऊपर, वन माइनस हाफ करेंगे तो हाफ, हाफ को फिर क्या लिखते हैं, रूट ही लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो जाएगा, बच जाएगा माइनस रूट ए पर power cos inverse t into, इसको नीचे लाएंगे तो ये हो जाएगा रूट अंडर ए पर पावर साइन इनवर्स टी, ठीक है। यहाँ भी देखिए रूट एक्स अपॉन एक्स था तो यहाँ पे root x upon root x into root x, cancel out, root x बच गया, ठीक है। अब एक्स की जगह पे जो था हम डाल दिए। अब यहाँ पे माइनस रूट ए पर power cos inverse t root a पर पावर साइन इनवर्स टी। अब देखिए यहाँ से रूट ए पर पावर कॉस इनवर्स टी किसका वैल्यू था, वाई का, तो माइनस वाई अपॉन एक्स। यहाँ पे लिख सकते हैं from equation first and second, ठीक है, प्रूव्ड, यही तो प्रूव्ड करना था। D y upon d x equal to minus y by x, यही आपको प्रूव करना था, ठीक है। चलिए तो अब नेक्स्ट चैप्टर, नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ नेक्स्ट डे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे लिए तीन काम करना ना भूले, share, subscribe and like. Thank you so much.